एचपी की वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप की बात करें तो माइंड में HP Victus आता है, लेकिन इस टाइम पे एचपी का प्रीमियम सीरीज का लैपटॉप HP Omen आपको विक्टस के प्राइस में मिल रहा है। अगर आपका बजट अंडर वन लाख है और अगर आपको बेस्ट Gaming Laptop लेना है तो बात करते हैं इस लैपटॉप के स्पेक्स की, प्रोस की, कॉन्स की और इस प्राइस के अंदर क्या ये लैपटॉप बेस्ट रहेगा या इससे बेटर ऑप्शन मिलते हैं। लैपटॉप के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो लैपटॉप के डिस्क्रिप्शन है काफ़ी सारी मिस्टेक्स है इसमें और कुछ चीज़ें यहाँ पे मिसिंग है। तो जो भी मैं आपको स्पेक्स बताऊंगा वो मैंने पहले ही ऑलरेडी वेरीफाई कर लिया है, तो आप मेरे पे ट्रस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके प्राइस की, क्योंकि इसका प्राइस अभी ड्रॉप हुआ है, नाइन्टी नाइन थाउजेंड देखने को मिलता है। अब बात करते हैं स्पेक्स की, तो इसमें जो सीपीयू मिलता है वो एएमडी का Ryzen seven sixty eight hundred H मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट और पावरफुल सीपीयू है। उसके बाद जो इसमें जीपीयू मिलता है वो R T X thirty seventy Ti मिलता है, जो कि एट जी बी वी रैम के साथ में आता है और इसकी जो G P U T G P है वन फिफ्टी वाट की मिलती है। तो इसकी टी जी पी भी काफ़ी बढ़िया है और एट जी बी वी रैम के साथ में आता है। और ये जो जी पी यू है आपको स्पेशली फ़ायदा देगा अगर आपको हाई रेजोल्यूशन में गेम को प्ले करना है, क्योंकि इस लैपटॉप की जो डिस्प्ले है वो भी काफ़ी अच्छे रेजोल्यूशन के साथ में आती है। तो इसमें 16.1 इंच की क्यू एच डी डिस्प्ले मिलती है, I P S level की डिस्प्ले है, 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, 300 निट्स की ब्राइटनेस है। लेकिन अगर आप इसके डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे तो कहीं पे भी मेंशन नहीं है कि इसमें जो कलर गैमेट है वो क्या मिलता है, मतलब इसकी जो कलर एक्यूरेसी वो क्या है। इसमें आपको hundred percent S R G B मिलती है। तो डिस्प्ले के अकॉर्डिंग भी ये लैपटॉप काफ़ी बढ़िया है। अगर आपको वीडियो एडिटिंग के लिए लैपटॉप लेना है और अगर आपको कलर एक्यूरेसी मैटर करती है, आपको कलर करेक्शन से रिलेटेड वर्क करना है, तो ये लैपटॉप काफ़ी बढ़िया रहेगा आपके लिए। सिक्सटीन जी बी की रैम मिलती है डी डी आर फाइव और वन टी बी की एस एस डी मिलती है जेन फोर की। तो इसमें एस एस डी के लिए भी दो स्लॉट है, रैम के लिए भी दो स्लॉट मिलते हैं। इसके कीबोर्ड में फोर जोन की आर जी बी बैकलाइट मिलती है, लेकिन ये जो कीबोर्ड आता है इसमें इसमें नंबर पैड देखने को नहीं मिलता है। और इस लैपटॉप के स्पीकर की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है और इसमें एम एस ऑफिस भी मिल जाता है और इसका जो वेट है टू पॉइंट थ्री के जी का है। और इसके पोर्ट्स वगैरह को आप देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके, कुछ बैक में है और कुछ साइड में दिए गए हैं। अब ये जो लैपटॉप है एक प्रीमियम सीरीज का लैपटॉप है, तो यहाँ पे जो क्वालिटी कंट्रोल है वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है। तो इस लैपटॉप की ऑल ओवर बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। और अगर हम बात करते हैं इस लैपटॉप के थर्मल्स की, जो कि Gaming Laptop में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे आपको थर्मल्स इसका काफ़ी बढ़िया मिलता है। ये लैपटॉप बिल्कुल भी ओवर हीट नहीं होता है, वो आपको इसके रिव्यू से ही पता लग जाएगा। और बहुत सारे लोगों का ये डाउट भी है कि इस लैपटॉप में मक स्विच मिलता है या नहीं मिलता है, तो मेरे रिसर्च के अकॉर्डिंग इस लैपटॉप में मक स्विच नहीं मिलता है। तो ये जितने भी स्पेक्स मैंने आपको बताई ये सारे इस लैपटॉप के प्रोज है, यानी एक अच्छे प्राइस के अंदर मिल रहा है, परफॉर्मेंस is great, GPU काफ़ी अच्छा है, हाई क्वालिटी की डिस्प्ले मिलती है टू के रेजोल्यूशन के साथ में, कीबोर्ड में four zone R G B backlight मिलती है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, थर्मल सिस्टम काफ़ी अच्छा है, रैम एस एस डी दोनों अपग्रेडेबल है, सीपीयू भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, पावर एफिशिएंट है, इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और इसमें एम एस ऑफिस भी मिल जाता है। अब बात करते हैं इस लैपटॉप के कॉन्स की, तो जिस तरह से आपको HP Victus में स्क्रीन में वॉबलिंग देखने को मिलता है तो उसी तरह से इसमें भी वॉबलिंग देखने को मिलता है।
लेकिन ये विक्टस से फिर भी थोड़ा सा कम है। लेकिन ये उतनी बड़ी प्रॉब्लम भी नहीं है। अगर आप डिस्प्ले को एडजस्ट करते हैं, लैपटॉप को थोड़ा उठाया फिर रखा, इंपैक्ट पड़ा लैपटॉप में, तब ये थोड़ा सा वॉबल करता है और फिर रुक जाता है। या फिर अगर आपका बहुत क्लोज में फ़ैन रखा हुआ है तो फिर आपको वाइब्रेट कर सकता है अगर आपका फ़ैन काफ़ी तेज़ चल रहा है और थोड़ा सा क्लोज है। लेकिन ये उतनी बड़ी प्रॉब्लम भी नहीं है कि आप लैपटॉप ही ना लें। विक्टस को यूज़ करते मुझे दो साल से ज़्यादा का टाइम हो गया है, लेकिन वॉबलिंग से मुझे कोई भी प्रॉब्लम आज तक हुई ही नहीं है। दूसरा कॉन्स ये है कि इस प्राइस के अंदर इसका जो वेबकैम है थोड़ा सा बेटर हो सकता था और इस लैपटॉप के कीबोर्ड में आपको नंबर पैड नहीं मिलता है। तो ये थे इसके कॉन्स। और एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था, इसमें जो बैटरी मिलती है वो 83 वाट आवर की है। तो ऑल ओवर इसकी जो स्पेक्स वो बैलेंस में देखने को मिलती है और इसका प्राइस भी अभी काफ़ी बढ़िया है। तो अगर आपके बजट के अंदर ये लैपटॉप आ रहा है तो आप इस लैपटॉप को बिल्कुल बाई कर सकते हैं। बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप बाई करेंगे तो प्लीज़ हमारे लिंक के थ्रू बाई करना, उससे थोड़ी हमारी भी हेल्प हो जाएगी। और अगर आपने अब तक हमारे व्हाट्सएप चैनल को फॉलो नहीं करा है तो वहाँ पे फॉलो ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस तरह की जो डील होती है वहाँ पे मैं सबसे पहले अपडेट कर देता हूँ। अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट करके बताइए। अगर आपको लैपटॉप बाइंग गाइड चाहिए तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके डीएम कर देना। और अगर आपने इस चैनल को भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है या आप इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। मिलता हूँ ऐसे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।